नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक पटेल ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों ने पर्यावरण पारिस्थितिकी अर्थात Environment का टेस्ट दिया। यह एक ऐसा विषय है जो हर परीक्षा में इससे प्रश्न पूछे ही जाते हैं और इसलिए आप लोगों से निवेदन है मेरा कि इस टेस्ट का जो वीडियो सोल्यूशन है इसको पूरा देखिएगा, जिससे इस टॉपिक से यदि प्रश्न पूछे जाते हैं तो गलत होने की संभावना आपकी बिल्कुल ना हो। तो हम शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। किसके बीच यह पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है? तो इसका उत्तर होगा जीव और वातावरण का। ठीक है, जीव और वातावरण। साइंस में, विज्ञान में जब जीव कहा जाता है तो इसके अंदर पेड़ पौधे, ठीक है, पेड़ पौधे और जंतु, ठीक है, दोनों शामिल होते हैं। विज्ञान में जब जीव कहा जाता है तो उसमें पेड़ पौधे और जंतु दोनों शामिल होते हैं। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा जीव और वातावरण, क्योंकि हम यही जानते हैं कि पेड़ पौधे, जंतु और वातावरण के बीच जो अंतःक्रिया होती है वही पारिस्थितिकी का निर्माण करती है। ठीक है, तो इस प्रकार पहला ऑप्शन हमारा सही होगा। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिक तंत्र के विषय में सही नहीं है? क्या सही नहीं? यह जैविक और अजैविक दोनों संगठनों से युक्त होता है, यह सही है। ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम। अच्छा, एक प्रश्न का उत्तर दो, इकोसिस्टम, ठीक है, इकोसिस्टम शब्द किसने दिया था? ठीक है, मतलब पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम की संकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? उसका उत्तर होगा एजी टेंसले। ठीक है, एजी टेंसले 1935 ईस्वी में। ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, इसको मैंने टेस्ट में नहीं दिया था इसलिए इसको डाल दिया यहाँ पे। तो एजी टेंसले ने इकोसिस्टम शब्द के बारे में इसकी संकल्पना दी थी। तो हमारा प्रश्न है कि निम्न में से कौन पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम के विषय में सही नहीं है? यह जैविक और अजैविक दोनों संगठनों से युक्त होता है, यह सही है, क्योंकि आप देखते हैं कि इसमें अजैविक रूप में भौतिक संघटक जैसे तापमान, आर्द्रता, वायुमंडलीय दाब, ये सब, और अकार्बनिक घटक जैसे जल, मृदा, ठीक है, और कार्बनिक में जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, ये सब शामिल होता है। और जैविक घटक में क्या, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। तो जो पूरा पारितंत्र है वो जैविक और अजैविक दोनों घटकों से मिलके बना होता है। इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है, तो हाँ, इसकी स्वयं की उत्पादकता होती है। ठीक है, उत्पादकता का अर्थ ये हो जाता है कि यह खुद क्या नाम है, अपने चलने के लिए, मतलब अपने एक शब्द में अगर हम कहना चाहें कि ये संसाधन के रूप में प्रयोग होते हैं, ठीक है, इसलिए इनकी अपनी उत्पादकता होती है। यह बंद तंत्र है, ये ऑप्शन आपका गलत है। इकोसिस्टम एक खुला तंत्र है, ठीक है, इकोसिस्टम एक खुला तंत्र है जिसमें इनपुट और आउटपुट एनर्जी का और पदार्थों का होता रहता है, ठीक है। यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र है, वही चीज़ है कि इसमें यह एक प्राकृतिक संसाधन वही है जो हमारे लिए उपयोग के लायक हो। जैसे कोयले का, जब तक कोयले का उपयोग हमें नहीं पता था तो हमारे लिए संसाधन नहीं था, लेकिन जब से कोयले का उपयोग हमें पता चल गया तो कोयला क्या हमारे लिए एक संसाधन है। तो यहाँ ये कहा गया कि इकोसिस्टम एक बंद तंत्र है, ये ऑप्शन आपका गलत है। अगला प्रश्न, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिक तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो पृथ्वी पे सबसे बड़ा जो पारिस्थितिक तंत्र है वो है जैवमंडल, ठीक है, सबसे बड़ा है जैवमंडल। जैवमंडल में क्या होता है, जल, थल, वायु सबका एक मिश्रित रूप होता है जो पूरी पृथ्वी को घेरे हुए, ठीक है। इसी के अंदर जलमंडल, जीवमंडल और स्थलमंडल आते हैं। यदि ऑप्शन में जैवमंडल ना दिया हो तो सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र आपका हो जाएगा जलमंडल, क्योंकि जलमंडल, जल जो होता है हमारी पूरी पृथ्वी के 71% भाग को घेरे हुए, ठीक है। एक हमारा पृथ्वी अगर 100% है तो उसका 71% जल है, 29% क्या है, स्थल है। तो अगर जैवमंडल ऑप्शन में ना हो, ठीक है, बायोस्फीयर ऑप्शन में ना हो, तो आपको हाइड्रोस्फीयर अर्थात जलमंडल आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है, तो सबसे बड़ा हो जाएगा। और जलमंडल में कौन सा जल, समुद्री जल की बात होगी, क्योंकि जो जल है हमारी पृथ्वी पर उसका 97% जल कहाँ है, समुद्रों में। तो अगर जलमंडल में भी पूछा जाए तो समुद्री जल। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जीव जैवमंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम है, ठीक है। तो इसमें सही क्रम क्या होगा, सबसे पहले जनसंख्या बनती है। जैसे जनसंख्या का अर्थ है साइंस की भाषा में जहाँ पर एक जात के लोग रहते हैं, ठीक है, जहाँ पे एक ही जात के लोग रहते हैं। जैसे मान लेते हैं जहाँ पे केवल कुत्ते रहते हैं तो हो जाएगी कुत्तों की जनसंख्या, ठीक है। लेकिन यदि उसी कुत्तों के बीच में गाय, भैंस, बकरी और भी रहने लगे तो हो जाएगा एक समुदाय, ठीक है। इसी प्रकार कई समुदाय मिलके एक पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं और कई पारिस्थितिक तंत्र मिलकर भूदृश्य का निर्माण करते हैं। इस प्रकार हमारा तीसरा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। जनसंख्या क्या होता है, जहाँ पे एक जात के लोग रहते होती जनसंख्या साइंस की भाषा में, और जहाँ पे कई जातियाँ मिलके रहती है, दो या दो से अधिक जातियाँ रहती है, उसे कहा जाता है समुदाय। और जहाँ पे कई समुदाय मिलके रहते हैं उसे कहा जाता है पारिस्थितिक तंत्र, मतलब इकोसिस्टम। और जब कई इकोसिस्टम मिलके जहाँ रहते हैं उसे कहा जाता है भूदृश्य। और इकोसिस्टम के बारे में एक बड़ी बात यह है कि इकोसिस्टम एक बूंद जैसा छोटा भी हो सकता है, एक महासागर जैसा बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। एक बूंद जैसा छोटा जिसे माइक्रोस्कोपिक इकोसिस्टम कहा जाएगा, एक महासागर जैसा बड़ा भी हो सकता है। हमारा अगला प्रश्न है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको बहुत मतलब जितने क्वेश्चन मैंने दिए नहीं हैं उसके दोगुने क्वेश्चन मैं आपको बोल के बताऊंगा, इसलिए आप ध्यान से इस वीडियो को देखते रहिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम पारितंत्र है? देखिए पारितंत्र मतलब इकोसिस्टम। इकोसिस्टम दो प्रकार का होता है। एक इकोसिस्टम प्राकृतिक होता है, जैसे समुद्र का हो गया, घास का मैदान हो गया, तालाब हो गया, ठीक है, ये सब क्या है, वन हो गया, ये सब प्राकृतिक इकोसिस्टम है। लेकिन वहीं पे खेत क्या होता है, खेत एक कृत्रिम हो गया, ठीक है। खेत एक ऐसा पारितंत्र है, एक कृत्रिम, क्योंकि खेत में क्या उगाना है, ठीक है, कौन से पौधे रहेंगे कौन से पौधे नहीं रहेंगे, ये हम पे डिपेंड करता है। उसी प्रकार एक्वेरियम, एक्वेरियम क्या होता है, एक कांच का घर होता है जिसमें पानी भरा होता है और मछलियाँ, घोंघे, सीपी सब उसमें होते हैं। लेकिन उसमें कौन से जानवर रहेगा या कौन से पौधे, कौन से पेड़ पौधे उसमें रहेंगे, ये हम पे डिपेंड करता है। तो क्या हो गया, एक कृत्रिम हो गया। लेकिन जिस पे हमारा कोई बस ना चले, तालाब आप खोद सकते हैं लेकिन उसके अंदर कौन कौन से पौधे लगेंगे आपके बस की बात नहीं है। तो तालाब क्या हो गया, एक प्राकृतिक हो गया, वन एक प्राकृतिक है, लेकिन खेत, एक्वेरियम ये सब क्या है, कृत्रिम पारितंत्र है, ठीक है। पारितंत्र के बारे में मैंने बताया कि पारितंत्र एक बूंद जैसा छोटा भी हो सकता है, मतलब इकोसिस्टम एक बूंद जैसा छोटा हो सकता है, एक महासागर बड़ा हो सकता है जैसा, और एक खेत और क्या नाम है एक्वेरियम जैसा वो कृत्रिम भी बन सकता है, और एक तालाब, वन और समुद्र जैसा ये प्राकृतिक हो सकता है। प्रश्न पूछा जाता है जो अंतरिक्ष यात्री जाते हैं अंतरिक्ष यान में, वहाँ पे कैसे प्रकार का इकोसिस्टम तैयार होता है, वहाँ पे भी कृत्रिम इकोसिस्टम तैयार होता है। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर फैला हुआ है? तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पर फैला हुआ जो है वो है समुद्रिक, ठीक है, समुद्रिक है। हमने आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा पृथ्वी पर क्या है, जल है। अगर उस जल मतलब जल वाला इकोसिस्टम की बात करें उसमें सबसे बड़ा कौन सा होगा, समुद्रिक होगा, क्योंकि 97% जल जो है वो समुद्रों में स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? सबसे अधिक स्थिर जो होगा समुद्र का ही होगा, क्योंकि समुद्र में आप देखते हैं कि चीज़ें इतनी जल्दी बदलती नहीं है, ठीक है। समुद्र का ना तो जल्दी तापमान घटता बढ़ता है, ना तो समुद्र में जल्दी समुद्र का जल इतनी जल्दी प्रदूषित होता है, क्योंकि 97% क्षेत्रफल इतना ज़्यादा वॉल्यूम है तो आप उसको थोड़ी सी मात्रा से प्रदूषित नहीं कर सकते। सबसे अस्थायी क्या हो गया आपका, सागरीय हो गया, ठीक है, सागरीय सबसे अस्थायी हो गया। अगला प्रश्न हमारा है, अगर सबसे जल्दी कौन प्रदूषित हो जाता है, वायुमंडलीय, ठीक है, वायुमंडलीय बहुत जल्दी प्रदूषित हो सकता है। आप जिस जगह रह रहे हैं वहीं पे आप कूड़ा करकट जला दीजिए, आप देखेंगे वायुमंडल बहुत जल्दी प्रदूषित हो जाएगा। आप ठंडी के दिनों में देखते हैं दिल्ली NCR यूपी, पंजाब, ये सब क्या बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो जाता है। तो वायुमंडल का जो इकोसिस्टम बहुत जल्दी प्रदूषित होता है, लेकिन जल का बहुत देर में। निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में मदद नहीं करता? कौन सा मदद नहीं करता भाई? वन लगाओगे तो इकोसिस्टम बना रहेगा, वन लगाओगे तो विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे रहेंगे, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु रहेंगे, तो एक दूसरे के बीच क्या कोरिलेशन बना रहेगा, ठीक है, कोरिलेशन बना रहेगा, तो क्या होगा, ये एक प्रकार का इकोसिस्टम वहाँ डेवलप रहेगा। वर्षा जल का प्रबंधन करेंगे, बहेगा नहीं, तो वहाँ भी एक इकोसिस्टम डेवलप रहेगा, संतुलित इकोसिस्टम रहेगा। लेकिन अगर वनों को आप काट रहे हैं तो वहाँ पे संतुलित इकोसिस्टम नहीं हुआ, क्योंकि जैसे आप वनों को काटेंगे तैसे वनों पे डिपेंड होने वाले जीव जैसे चिड़िया हो गई, ठीक है, चिड़िया हो गई, या और भी ऐसे जीव जो पेड़ पौधों पर अपना निवास करते थे, या उनसे उनको जो खाते थे, मान लो कि जो पेड़ पौधों की पत्तियों को खाते थे वे जीव मर जाएंगे। तो एक पेड़ काटने से कौन कौन से मरे, सभी जो शाकाहारी जंतु उस पौधे पे डिपेंड थे वो मर गए, जिनका आवास था वो मर जाएंगे। तो वनों को काटोगे, पेड़ों को काटोगे तो इकोसिस्टम क्या होगा, डैमेज होगा। तो ये ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न हमारा है कि एक घास स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के खाद्य श्रृंखला में विभिन्न घटकों का सही क्रम क्या है? ये पूछ रहा है कि खाद्य श्रृंखला, ठीक है, एक खाद्य श्रृंखला होती है, खाद्य जाल, खाद्य जाल जब कई खाद्य श्रृंखलाएं आपस में मिल जाती हैं तो वो खाद्य जाल बन जाता है, ठीक है। जैसे कई तागे मिल गए आपस में एक दूसरे से तो जाल बन गया। तो उसी प्रकार जब कई खाद्य श्रृंखलाएं मिल जाती खाद्य जाल बन जाता है। तो ये पूछा है इसमें कौन सा एक खाद्य श्रृंखला सही रूप से है। तो घास को टिड्डा खाएगा, ठीक है, टिड्डे को मेढक खाएगा, ये भी सही है, और मेढक को सर्प, तो पहला ही सही है, ठीक है। घास, टिड्डा, मेढक, सर्प, ठीक है, घास उत्पादक हो गया, बाकी सब उपभोक्ता हो गए, टिड्डा प्राथमिक उपभोक्ता, मेढक द्वितीयक उपभोक्ता और सर्प तृतीयक उपभोक्ता। तो पहला ही ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से पारिस्थितिक तंत्र का कौन सा एक जीवीय संगठक नहीं है? हमने आपको बताया था जीव जब कहा जाए विज्ञान की भाषा में तो आप पेड़ पौधे और जंतुओं को दोनों को एक साथ रखेंगे, ठीक है, क्योंकि पेड़ पौधे भी जीव हैं, वो भी सांस लेते हैं, अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है, अपनी प्रजनन क्रिया करते हैं, उनके पास मेल और फीमेल जेनाइटल आर्गन भी होते हैं, ठीक है। तो पेड़ पौधे क्या है, एक जीव हैं। तो जब जीव की बात हो तो साइंस में तो पेड़ पौधे और जीव जंतु को साथ लेके चलिएगा। तो जीव संगठक नहीं है वायु, वनस्पति, जीवाणु और जानवर, तो इसमें वायु नहीं है, बाकी सबके सब क्या है, जीवीय संगठक हैं, ठीक है। अगला प्रश्न, एक पारिस्थितिक तंत्र में निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक उपभोक्ता है? नीचे दिए गए कोड का सही उत्तर चुनिए। प्राथमिक उपभोक्ता कौन सा है? चींटी, लोमड़ी, बाघ, इनमें से कोई नहीं। चींटी क्या है? ये प्राथमिक उपभोक्ता और डिकम्पोजर दोनों है, तो यहाँ पे हम चींटी को अपना आंसर मान सकते हैं, क्योंकि चींटी क्या करती है, पेड़ पौधों की पत्तियों से लोच को खा के उसको पचाती है, अपना भोजन बनाती है। लेकिन चींटी क्या है, डिकम्पोजर का भी काम करती है, सड़े गली चीज़ों को भी खा के उसको निपटा देती है, ठीक है।
तो चींटी क्या हो गई, ये एक क्या हो गई, प्राथमिक उपभोक्ता भी हो जाएगी और डिकम्पोजर के अंतर्गत आती है। तो प्राथमिक उपभोक्ता पूछा है तो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, खाद्य श्रृंखला फूड चेन में मानव है, मानव क्या निर्माता, निर्माता का मानव है, ठीक है। निर्माता खाद्य श्रृंखला में क्या होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं। पेड़ पौधे क्या करते हैं, जड़ द्वारा ये जल अवशोषित करते हैं, मिनरल लेते हैं, ये उसको ये जाइलम के द्वारा पत्तियों तक पहुंचा देते हैं, ठीक है। तने में जाइलम होता है, जाइलम के द्वारा पत्तियों तक पहुंचाया जाता है। अब पत्तियों तक जल पहुंच गया, खनिज लवण पहुंच गए, ऊपर से सूर्य का प्रकाश पड़ रहा है, उनके पास रंध्र होते हैं, ठीक है। रंध्र से CO2 carbon dioxide gas जाती है और वे ग्लूकोज बनाते हैं और ऑक्सीजन वातावरण में निर्मुक्त कर देते हैं। तो पौधे क्या हैं, वो निर्माता है, ठीक है, वो निर्माता है। और हम लोग क्या उपभोक्ता हैं। तो खाद मानो क्या है, वो प्राथमिक और द्वितीयक दोनों उपभोक्ता है। हम पेड़ पौधों को खाते हैं और हम पेड़ पौधों खाने वाले जंतुओं को खाते हैं। हम पेड़ पौधों मतलब गेहूं, धान, मक्का, ज्वार भी खाते हैं और गेहूं, धान, मक्का, ज्वार खाने वाले बकरियों को भी हम खा जाते हैं। तो हम क्या है, प्राथमिक और द्वितीयक दोनों उपभोक्ता है, ठीक है। हम प्राथमिक और द्वितीयक दोनों प्रकार के उपभोक्ता हैं। हमारा अगला प्रश्न है, प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत कौन से आते हैं? आप क्या आ जाएगा, पोषक स्तर शाकाहारी, ठीक है, नहीं हरित पादप, पोषक स्तर की बात हो गई तो इसमें आ जाएंगे आपके हरित पादप, ठीक है, हरित पादप हो जाएंगे, प्राथमिक पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। जैविक और अजैविक घटकों के मध्य बिचौलियों का कार्य करते हैं। जैविक और अजैविक घटकों के बीच जो बिचौलिए का कार्य करते हैं वो करते हैं आपके उत्पादक, ठीक है। उत्पादक क्या करते हैं, जैव और अजैव के बीच बिचौलिए का काम करते हैं। ये किस प्रकार करते हैं, जैव का मतलब क्या होता है, अजैव का क्या मतलब होता है। अजैव का मतलब ये हो गया कि जिनमें जान ना हो, जैसे आपका जल हो गया अजैव घटक है, वायु हो गया अजैव घटक है, मिनरल हो गया अजैव घटक है। मिनरल का मतलब जैसे आपका पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ठीक है, ये सब क्या हो गया, अजैव घटक हो गए। इनको जैव घटक में परिवर्तित करना किसका काम है, उत्पादक का। हमने अभी बताया ना कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का, जल का, ठीक है, खनिज लवण का उपयोग करते हैं। अजैव घटक का प्रयोग करके ये क्या बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा बनाते हैं। और इनका उपयोग करके क्या बनता है, हमारे सेल्स बनते हैं। तो अजैव से क्या बन गया, एक सेल बन गई। तो ये बनाने की क्रिया, ये बनाने की क्रिया किसका है, ये उत्पादक पेड़ पौधों का है। तो अजैव और जैव घटक के बीच जो कड़ी है वो उत्पादक है। हरे पेड़ पौधे हैं अजैव और जैव घटक के बीच, मतलब जो ए बायोटिक और बायोटिक के बीच में जो मीडिएटर है वो क्या है? हमारे प्लांट्स है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं, ठीक है। समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं? फाइटोप्लैंक्टन, ठीक है। फाइटोप्लैंक्टन क्या होते हैं? समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं, ठीक है। इन्हीं को खाते हैं कौन? वहाँ के शाकाहारी जंतु, जो समुद्र में जो शाकाहारी जंतु होते हैं वो फाइटोप्लैंक्टन को खाते हैं। और फाइटोप्लैंक्टन और उनको खाने का काम क्या है? छोटी छोटी मछलियाँ करती हैं, उनको बड़ी मछलियाँ खा लेती हैं, ठीक है। ये हो जाता है वहाँ का वातावरण। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जैवमंडलीय पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है। दूसरा है जैव होता है, जैवमंडलीय पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह चक्रीय होता है, ठीक है। तीसरा प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र के बढ़ते पोषण स्तर के साथ ऊर्जा का सापेक्षिक क्षय घटता है, सापेक्षिक क्षय बढ़ता जाता है, ठीक है। लिंडमैन का रूल आपको मालूम है। लिंडमैन ने कहा था कि जैसे अगर पेड़ पौधों ने 100 किलोग्राम ऊर्जा उत्पादित की तो पेड़ पौधों को खाने वाला उससे 10 किलोग्राम ऊर्जा अपने पास रख पाएगा, बाकी 90% ऊर्जा क्या हो जाएगी? वेस्ट हो जाएगी। और उस शाकाहारी को खाने वाला जो जंतु होगा वो मतलब जो मांसाहारी जंतु होगा उसके पास कितना जाएगा? 10 का 10% मतलब 1%। मतलब पेड़ पौधे के पास 100 किलो कैलोरी ऊर्जा थी, लेकिन उसका 1% जाएगा मांसाहारी के पास, ठीक है। ये हो गया। परंपरागामी बढ़ते पोषण स्तरों के साथ प्रजातियां सुलभ ऊर्जा का उपयोग करने में कम दक्ष हो जाती है, ये भी गलत है। तो इसमें हमारा सही उत्तर जो मंडलीय पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, ठीक है। एक दिशीय मतलब होता है इसका अगर pyramid देखें तो ऊपर से नीचे से ऊपर की ओर घटता जाता है, ठीक है। नीचे से ऊपर की ओर घटता जाता है, एक ही दिशा में होता है, चक्रीय क्रिय नहीं होता है। इसलिए पूछा जाता है कि ऊर्जा का pyramid हमेशा कैसा होता है? ऊर्जा का pyramid हमेशा सीधा होता है, ठीक है। ऊर्जा का pyramid हमेशा सीधा होता है, ठीक है। और पेड़ ट्री का pyramid कैसा होता है? ये उल्टा होता है। जैसे एक पेड़ होता है उसके ऊपर ढेर सारे जीव होते हैं, ठीक है। एक पेड़ सिंगल पेड़ हो जाएगा, उसके ऊपर छोटे छोटे मतलब चिड़िया हो गई, ठीक है, और भी जीव हो गए, उसके ऊपर और छोटे छोटे माइक्रोस्कोपिक जीव हो गए। तो ये जनसंख्या का pyramid कैसा उल्टा होता है। पेड़ पौधों की संख्या का pyramid कैसा होता है? उल्टा होता है। और हमेशा ऊर्जा का pyramid कैसा सीधा होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिक तंत्र के उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है। उच्चतर पोषण स्तर किसको प्राप्त है? या सर्वाहारी को प्राप्त है, ठीक है। उच्चतर पोषण स्तर किसको प्राप्त है? सर्वाहारी, ठीक है, Omnivorous को प्राप्त है। अगला प्रश्न, जीवभार का pyramid किस पारिस्थितिक तंत्र में उल्टा होता है? जीवभार का pyramid, भार बायोमास का pyramid किसमें उल्टा होता है? तालाब में, ठीक है। तालाब में ये क्या होता है? उल्टा होता है। तालाब में जैसे उल्टा कैसे होता है?
एक ताल है, ठीक है, एक ताल है और उसमें सबसे नीचे हो गया, मान लो उसमें 15 किलोग्राम क्या होगा, ये होगा फाइटोप्लैंक्टन, मतलब पेड़ पौधे होंगे। तो मान लो उसको खाने वाले पेड़ शाकाहारी जो जंतु होंगे वो 30 किलोग्राम होंगे, ठीक है। उन शाकाहारी को खाने वाले जो मांसाहारी होंगे यहाँ पे आपको देखें 100-200 किलोग्राम होंगे। तो जीव भार का पिरामिड किसमें, तालाब में क्या होता है, उल्टा होता है। जीव भार का पिरामिड तालाब में कैसा होता है, उल्टा होता है, ठीक है। और किसका हमने उल्टा भी बताया था, नंबर ट्री पे संख्या का पिरामिड, ठीक है, कितने जंतु रहते हैं इसका पिरामिड भी क्या होता है, उल्टा। और तालाब में बायोमास का पिरामिड उल्टा होता है। तालाब पूछे चाहे समुद्र पूछे तो बायोमास का पिरामिड तालाब और समुद्र में क्या होता है, उल्टा होता है, ठीक है। बाकी जगह जीवभार का पिरामिड मतलब बायोमास का पिरामिड सीधा होता है, लेकिन तालाब या समुद्र में इसका क्या पिरामिड कैसा होता है, उल्टा होता है। और ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तत्वों के चक्रण को भू रासायनिक, जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। तत्वों के चक्रण को जैव भू रासायनिक चक्र कहा जाता है, ठीक है। जैव भू रासायनिक चक्र का मतलब ये हो जाता है कि मान लेते हैं कि एक कोई जीव जंतु है, ठीक है, जीव है, उसके बाद उसकी मृत्यु होती है, तो मरने के बाद उसको अपघटक लगते हैं। अपघटक क्या करते हैं, वो अपने शरीर से एंजाइम सिक्रीट करते हैं। एंजाइम सिक्रीट करने के बाद उसके अंदर का जो कार्बनिक पदार्थ होता है, ठीक है, कार्बनिक पदार्थ होता है, मान लो उसका प्रोटीन, उसका फैट, ठीक है, उसका कार्बोहाइड्रेट, इन कार्बनिक पदार्थों को वो क्या कर देते हैं, अकार्बनिक पदार्थों में बदल देते हैं, ठीक है। तो एक जैव था, फिर उसके बाद उसको कि मतलब कार्बनिक था, उसको अकार्बनिक में बदल दिया गया, ठीक है। अकार्बनिक में जब बदल गया वो मतलब मिनरल्स में बदल गया, नाइट्रोजन में बदल गया, ठीक है, फास्फोरस में टूट गया, और वो इसी प्रकार से अन्य कैल्शियम में टूट गया। फिर उसके बाद क्या होता है, जो पेड़ पौधे होते हैं इसका उपयोग करते हैं, ठीक है, पेड़ पौधे इनका फिर से उपयोग करते हैं और फिर से वो क्या बनाते हैं, एक सेल का निर्माण करते हैं। तो जैव भू रासायनिक चक्र, टोटल क्या नाम होता है इसका, जैव भू रासायनिक चक्र, क्योंकि वह एक बार एबायोटिक होता है, ठीक है, एक बार वो एबायोटिक होता है, उसके बाद वो क्या करता है, बायोटिक में चेंज हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन एक जैविक अनुक्रमण की प्रवस्थाओं का सही क्रम है? यह है कि नगरीकरण, प्रवास, स्थापना, प्रक्रिया, स्थिरीकरण, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है इसमें हमारा पहला ही ऑप्शन सही होगा। जैसे कहने का मतलब ये है कि जैसे मान ले तो किसी जंगल में आग लग गई, वहाँ कुछ नहीं बचा, ठीक है, वहाँ ऊसर बंजर जमीन बची है, तो अब वहाँ कुछ नहीं है, उस समय की क्रिया को क्या कहा जाएगा, नग्नीकरण, ठीक है। उस समय की जो क्रिया होगी उसे कहा जाएगा नग्नीकरण, ठीक है। इसे इंग्लिश में कहते हैं न्यूडेशन, ठीक है। न्यूडेशन की क्रिया हो जाएगी। न्यूडेशन अगर किसी जगह पे है तो वहाँ पे रहने के लिए कोई प्रवासी पक्षी या प्रवासी जीव जंतु या मानव पहुँचेगा, वहाँ पे जो पहुँचेगा तो उस क्रिया को कहा जाएगा माइग्रेशन, मतलब कोई चीज़ माइग्रेट करके यहाँ आई। जब कोई चीज़ यहाँ पे जहाँ पे कुछ नहीं था माइग्रेट करके आएगी तो वो क्या करेगा, वहाँ से अपने स्थापना में तंबू अम्बू गाड़ने की कोशिश करेगा ना। उस तंबू गाड़ने मतलब अपने घोंसला बनाने, चिड़िया तो अपने घोंसला बनाने, आदमी गया तो अपना तंबू अम्बू गाड़ने की क्रिया को कहा जाएगा आस्थापन या ईएसिस, ठीक है, इसे ईएसिस कहा जाएगा। जब ये सब क्रिया वो करेगा तो वहाँ के वायुमंडल से, वहाँ के पर्यावरण से उसके क्या करना पड़ेगा, रिएक्शन होगा, ठीक है, वो भी उसके प्रति क्या जवाब देगा, वो प्रकृति भी रिएक्शन देगी। यदि इन सब क्रियाओं के बावजूद वो जिंदा रह जाता है तो अस्थायी रूप से वहाँ वो एस्टेब्लिश हो जाएगा। तो ये क्रिया कुल मिला के इसका सही क्रम क्या है, नग्नीकरण, प्रवास, आस्थापन, प्रतिक्रिया और स्थिरीकरण, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इसलिए एक बार और आप इसे समझ लीजिएगा कि जैसे कहीं जंगल में आग लगी, वहाँ कुछ नहीं बचा, अगर कुछ नहीं बचा तो वहाँ पे रहने के लिए कोई ना कोई चीज़ आएगा। जो कोई यहाँ माइग्रेट करके आया तो उस दूसरी क्रिया को जब कोई जंतु वहाँ आएगा उसे कहा जाएगा माइग्रेशन, ठीक है, प्रवास करके आया है। जब वो आएगा तो अपने लिए घोंसला बनाएगा, मानो गया तो उसके अपने लिए क्या बनाएगा, तंबू वम्बू लगाएगा, उस क्रिया को कहा जाएगा आस्थापन, अपना अपना वो यसिस करेगा, आस्थापन करेगा। उसके बाद क्या करेगा, वहाँ के वातावरण से वो लड़ेगा, एक ही दिन में वहाँ अस्थायी रूप से नहीं रहने लगेगा, ठीक है। वहाँ उसे पानी, हवा, ठीक है, खाने के लिए बहुत दिक्कत होगी, उससे वो क्या करेगा, रिएक्शन करेगा। लेकिन इसके बाद अगर वो जिंदा बच जाता है तो वो वहाँ पे अस्थायी रूप से रहना शुरू कर देगा, ठीक है। यह पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन संबंधित है, तो ये चिपको आंदोलन किससे संबंधित है, ये संबंधित है पादप संरक्षण से। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है, ये संबंधित है आपका पादप संरक्षण से, ठीक है। और अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट माना जाता है, यह है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस को पर्यावरणीय संकट क्यों माना जाता है, क्योंकि ये क्या करता है, जहाँ पे इसको उगाया जाता है वहाँ से बहुत ज़्यादा मात्रा में जल को अवशोषित करता है, वो वाष्पोत्सर्जन के द्वारा वायुमंडल में छोड़ देता है, जिससे वहाँ की भूमि क्या होती है, वहाँ पानी नहीं बचता, बंजर हो जाती है। इसलिए इसे पर्यावरणीय दृष्टि से अच्छा नहीं माना जाता, ठीक है, इसे पर्यावरणीय दृष्टि से अच्छा नहीं माना जाता। और अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किसने सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया? गहन पारिस्थितिकी तंत्र का उपयोग सबसे पहले किया आर्नीज नेस ने, ठीक है। गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? आर्नीज नेस ने, ठीक है।
इस प्रकार ये प्रश्न हुआ। अगला प्रश्न है कि दो विभिन्न समुदायों के बीच का संक्रमित क्षेत्र क्या कहलाता है? इसे कहा जाता है ecotone, ठीक है। दो विभिन्न समुदायों के बीच जो संक्रामित क्षेत्र है उसे ecotone. जैसे समुदाय एक जंगल हो गया, दूसरा घास स्थल, इन दोनों का जो मिलन स्थल होगा, ठीक है, जैसे ये क्या हो गया, ये आपका हो गया जंगल, दूसरा ये क्या हो गया आपका घास स्थल, ये आपका जंगल हो गया, ये हो गया घास, ये जो मिलन स्तर है यही क्या होगा, ecotone, ठीक है। ये क्या होगा आपका ecotone, इसी को संक्रमण क्षेत्र ecotone कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है? घनत्व प्रवणता को दर्शाने का काम पिक्नोलाइन करती है, ठीक है। घनत्व प्रवणता पिक्नोलाइन दिखाती है, ठीक है। हैलोक्लाइन कहलाती है उसकी लवणता को दर्शाती है, ठीक है, जल की लवणता को, और थर्मोक्लाइन उसकी तापमान को दर्शाता है, ठीक है। लेकिन अगर घनत्व को दर्शाना हो तो पिक्नोलाइन, लवणता, ठीक है, साल्टनेस कितनी है हैलोक्लाइन, और उसका तापमान कितना है थर्मोक्लाइन दर्शाता है, ठीक है। इसके साथ ये क्वेश्चन पूरे हो गए आपके 25 हो गए 25। और आपसे निवेदन है कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप दूसरों के बीच में शेयर भी करिएगा, और यदि आपको सच में अच्छा लगा है तो आप लाइक करिए, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक करिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्यों अच्छा नहीं लगा और क्यों अच्छा लगा ये भी बताइएगा। और कुछ क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें पारितंत्र की घटती उत्पादकता का क्रम, तो सबसे ज़्यादा उत्पादकता किसकी होती है? मैंग्रोव की होती है। ये प्रश्न पूछे जाते हैं, फिर जल्दी जल्दी इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा उत्पादकता मैंग्रोव की होती है, फिर उसके बाद घास स्थल की, फिर झील की, और सबसे कम उत्पादकता किसकी होती है? महासागर का होता है, ठीक है। सबसे कम उत्पादकता महासागर की होती है, सबसे ज़्यादा उत्पादकता मैंग्रोव की होती है, ठीक है। और आर्नीज नेस ने गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था सबसे पहले, ये आपने हमने बताया आपको। और बात यह है कि 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पूछा जाता है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो 1972 में, ठीक है। 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू हुआ। उसके बाद क्या हुआ, 1980 में वन संरक्षण अधिनियम लागू हुआ। 1972 में जो हुआ था वो था भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ठीक है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। जो दूसरा था 1980 में आया तो वो था वन संरक्षण अधिनियम, ठीक है, वो वन्य जीव था, ये वन संरक्षण अधिनियम 1980 में आया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, 1986 में आपका आता है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। 1986 में क्या आता है आपका पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। ये तीन आप कम से कम इन तीन को तो आप याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद जो बाकी के प्रश्न हैं, जो नया टेस्ट आपका होगा अगले टेस्ट, उसमें हम लोग उसकी व्याख्या करेंगे। और जो इससे पहले वाला टेस्ट है उसका व्याख्या हमने किया था, आप उसको फिर से देख लीजिए, क्योंकि पर्यावरण एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां से प्रश्न हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसको आप अच्छे से क्वेश्चन आंसर के माध्यम से पढ़ लीजिए, बाकी खुद से भी पढ़ते रहिए, जिससे कि ये टॉपिक अच्छे से आपका तैयार हो जाए। अब हम आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।